हेलो डियर स्टूडेंट, बहुत बहुत स्वागत, बहुत बहुत अभिनंदन APG Ki Duniya पर। एक नए और बहुत प्यारे क्वेश्चन के साथ तैयार है हम लोग। projectile motion का क्वेश्चन है, सबसे पहले समझते हैं। A particle is projected with the speed v naught upward at an angle theta from the horizontal. आपने, आपको ये दिया हुआ है कि ये आपकी एक्स एक्सिस है एंड ये आपकी वाई एक्सिस है, और एक पार्टिकल को आपने यू वेलोसिटी से थीटा एंगल पे प्रोजेक्ट किया है, तो ऐसे projectile motion करता हुआ आएगा। इनिशियल वेलोसिटी उसकी यू है या वी नॉट है, है ना। तो मैं यू ले लेता हूँ, उसको लास्ट में वी नॉट लिख लूँगा। The average velocity of the particle between point of projection and the highest point of the trajectory is. मुझे average velocity पूछी गई है, ये इस वाला पॉइंट और जो trajectory का हाईएस्ट पॉइंट है इनके बीच में, इन दोनों पॉइंट के बीच में। तो देखो यार, average velocity कभी भी पूछी जाती है तो ये तो तय हुआ कि average velocity का फॉर्मूला सबसे पहले पता होना चाहिए, और average velocity का फॉर्मूला है डिस्प्लेसमेंट अपॉन टाइम। ओके, अब जो बात आती है कि भाई डिस्प्लेसमेंट अपॉन टाइम, तो क्या तो डिस्प्लेसमेंट लूँ और क्या टाइम लूँ। तो देखो ये डिस्प्लेसमेंट है, ये जो यहाँ से यहाँ तक का जो है ना, दिस इज डिस्प्लेसमेंट। अच्छा, अभी डिस्प्लेसमेंट है और टाइम की अगर मैं बात करता हूँ तो देखो टॉप तक जाने का जो टाइम होता है वो u sine theta upon g होता है, दिस इज टाइम। अच्छा, अब बात आती है कि भाई, आ, ये डिस्प्लेसमेंट कैसे निकाला जाए। अल्टीमेट जो मेरा टारगेट है वो डिस्प्लेसमेंट निकालना है। तो डिस्प्लेसमेंट निकालने के लिए मैंने क्या करा, यहाँ से परपेंडिकुलर ड्रॉ कर दिया। ये मैक्सिमम हाइट है and this is half of the range, ये रेंज का आधा है। तो ये जो ट्राइंगल आपके सामने बन रहा है, दिस ट्राइंगल, इस ट्राइंगल से आपका डिस्प्लेसमेंट निकल जाएगा। तो आओ, यही सबसे बड़ा टास्क है। अ, सबसे पहले मैं डिस्प्लेसमेंट निकालता हूँ। टाइम तो मेरे पास में है u sine theta upon g, तो यही मेन मेरे पास में टास्क बचता है। ये टास्क हो जाएगा तो मेरा काम बहुत आसान हो जाएगा। So I am ready. Pythagoras लगा रहे हैं, displacement is equals to height का स्क्वायर एंड रेंज का आधा। देखो जो हाइट होता है उसका फॉर्मूला होता है u square sine square theta upon two g, इसका मैंने होल स्क्वायर कर दिया। रेंज का जो फॉर्मूला होता है, रेंज का फॉर्मूला होता है u square sine two theta upon g. Okay, तो साइन टू थीटा को मैं लिख देता हूँ two sine theta cos theta upon g. अच्छा, अब मुझे वहाँ पे रेंज का हाफ चाहिए था, तो मैंने इधर टू से डिवाइड कर दिया, तो यहाँ से भी टू से डिवाइड हो जाएगा। टू से टू कट गया एंड ये एक्सप्रेशन मैं यहाँ पे लिखने जा रहा हूँ। एक्सप्रेशन है यू स्क्वायर, पूरे आर बाई टू की वैल्यू है ना, u square sine theta cos theta upon g and इसका होल स्क्वायर। एक बार फिर चेक कर लेते हैं यार, क्योंकि एक डाटा अगर गलत लिख दिया तो पूरी अपनी मेहनत पे पानी फिर जाएगा। ये आ गया। अच्छा, अब बात आती है इसको सॉल्व करने की। तो देखो ये यू स्क्वायर का स्क्वायर है, जब आप इसको बाहर निकालोगे पूरे में से तो यू स्क्वायर बाहर आ जाएगा। नीचे ये जी का स्क्वायर है एंड ये भी जी का स्क्वायर है, तो जी का स्क्वायर बाहर निकलूंगा तो कितना आ जाएगा, जी आ जाएगा। इसमें देखो ये साइन थीटा का स्क्वायर है एंड इसमें साइन स्क्वायर थीटा का स्क्वायर है, तो जब मैं इसको बाहर निकालूंगा तो मैं काम करता हूँ साइन स्क्वायर थीटा बाहर निकालता हूँ तो बाहर केवल साइन थीटा आ जाएगा, क्योंकि रूट रूट लगा हुआ है ना, अंदर देखो क्या बच जाएगा। जो साइन स्क्वायर थीटा को अगर मैं ब्रेक कर देता हूँ sine theta into sine theta, तो एक साइन थीटा बाहर चला गया और एक साइन थीटा यहाँ रह गया, तो ये साइन स्क्वायर थीटा यहाँ रह गया। नीचे जो आपका जी था ये बाहर चला गया और यहाँ पे फोर रह गया। ये साइन थीटा तो बाहर जा ही चुका था, यहाँ पे कॉस थीटा रह गया, ऊपर स्क्वायर लगा हुआ है तो ये कॉस स्क्वायर थीटा हो गया। ठीक है जी, ये मेरी पूरी इतनी मेहनत हो गई है। ये u square sine theta upon g, यहाँ थोड़ा सा अटेंटिव रहना ना इस स्टेप को एक बार और समझते हुए करना। यहाँ से आ, मैं काम करता हूँ, फोर को एलसीएम ले लेता हूँ, तो ये sine square theta plus four cos square theta हो जाएगा। अब मैंने इतना सा काम किया है यहाँ पे कि इसके बाद में नेक्स्ट स्टेप की है और नेक्स्ट स्टेप ऐसे होगी, u square sine theta upon g, ये तो ठीक है, एंड जो sine square theta plus four cos square theta था ना, इस कॉस स्क्वायर थीटा को ब्रेक कर दो यार, इसको कर दो आप cos square theta plus three cos square theta कर दिया, और नीचे चार। देखो यार ज़िंदगी में कुछ भी करते हैं तो उसके पीछे कुछ कारण होता है। ये जो इतनी मेहनत कर रहे हैं इसके पीछे कारण ये था कि जो sine square theta plus cos square theta क्या बन जाए, वन बन जाए। So this is u square sine theta upon g and ये क्या बन गया, one plus three cos square theta, and ये फोर का भी जब आप रूट से बाहर निकालोगे तो कितना हो जाएगा, two. So this is displacement, ये मेरे पास में डिस्प्लेसमेंट आ गया। अब मेरे को अल्टीमेटली average velocity चाहिए थी, उसका फॉर्मूला था displacement upon time. So displacement is u square sine theta upon two g and this is one plus three cos square theta, and इसके नीचे जो टाइम था उसकी वैल्यू थी, टॉप तक जाने का टाइम होता है u sine theta upon g.
हम्म, अब देखो हम काफ़ी आगे तक पहुंच चुके हैं। अब तो बस अंतिम निर्णय की घड़ी आ चुकी है। साइन थीटा से साइन थीटा काट दो, जी से जी काट दो, यू से यू काट दो। अब वो बारी आई जब मेरे को यू को वी नॉट लिखना है, क्योंकि क्वेश्चन में मेरे को वी नॉट की फॉर्म में था। And this is one plus three cos square theta. This is the expression of average velocity. ठीक है, अब जरा देखते हैं ऑप्शंस में कौन से से मिलती है। V naught by two, one plus three cos square theta. This is the correct answer of this question. I think आपको आपके क्वेश्चन का आंसर मिला होगा। Thank you so much and God bless you.